हमारे साथ कुछ ऐसा हुआ जो हम किसी के लिए नहीं चाहेंगे। सात लोगों ने मेरे साथ बलात्कार किया। उन्होंने हमें पीटा और लूटा। हालाँकि बहुत कुछ नहीं, क्योंकि वो जो चाहते थे वह मेरा बलात्कार करना था। हम पुलिस के साथ अस्पताल में हैं। ये दर्द भरे शब्द हैं एक स्पेन से भारत घूमने आई महिला सैलानी के, जो एक नहीं, दो नहीं, बल्कि सात हैवानों की हैवानियत का शिकार हो गई। एक महिला जो अपने पति के साथ दुनिया घूमने का सपना देखती है और उस सपने को सच करने के लिए कोशिश करने लगती है और फिर एक दिन आता है कि दोनों निकल जाते हैं अपने सपनों को पूरा करने। लेकिन अतिथि देवो भव का स्लोगन कुछ इस तरह पेश किया यहाँ के कुछ लोगों ने कि कोई भी महिला सैलानी यहाँ आने से पहले सौ बार सोचने के लिए मजबूर हो जाए। उनके पैंसठ वर्षीय साथी, जिसके चेहरे पर भी चोट के निशान दिखाई दे रहे हैं, उन्होंने कहा कि मेरा चेहरा ऐसा दिखता है, लेकिन यह वह नहीं है जो मुझे सबसे अधिक पीड़ा पहुंचाता है। मेरा मुँह नष्ट हो गया, लेकिन वह मुझसे भी बदतर हैं। उन्होंने मुझे कई बार हेलमेट से मारा, सिर पर पत्थर से मारा। भगवान का शुक्र है कि उसने जैकेट पहन रखी थी, जिससे झटका थोड़ा रुक जाता है। मुझे लगा कि हम मरने वाले हैं। भगवान का शुक्र है कि हम जीवित हैं। कहानी पोस्ट करने के कुछ ही समय बाद महिला ने ये कहते हुए बताया कि पोस्ट हटा दी गई है। पुलिस ने जाँच में बाधा ना डालने की वजह से मुझे पोस्ट हटाने के लिए कहा है। चलिए अब आपको विस्तार से बताते हैं कि क्या पूरा मामला हुआ। दुनिया की खूबसूरती और प्रकृति सुंदरता को देखने के लिए स्पेनिश महिला अपने पति के साथ वर्ल्ड टूर पर निकली है। 28 वर्षीय महिला और उसके चौसठ वर्षीय पति दो मोटरसाइकिल के जरिए बांग्लादेश से दुमका पहुँचे थे और बिहार के रास्ते नेपाल जा रहे थे। लेकिन झारखंड के दुमका में स्पेनिश महिला के साथ एक ऐसी घटना हुई कि उस काली रात को वो जीवन भर नहीं भूल पाएगी। स्पेनिश महिला ने पुलिस को अपनी हॉरर स्टोरी के बारे में विस्तार से बताया। पीड़िता ने बताया कि गैंगरेप में शामिल युवकों ने पहले उसके पति को बाँध दिया, फिर सामूहिक दुष्कर्म के साथ मारपीट भी की। स्पेनिश महिला ने पुलिस में दर्ज एफआईआर में बताया कि सातों आरोपी उस पर वारदात के दौरान लात मुक्के बरसाते रहे। इतना ही नहीं, गैंगरेप के आरोपियों ने उसके पति के हाथों को बाँध दिया और उसे भी पीटते रहे। विदेशी महिला ने कहा कि उन्हें लगा कि आज उनकी हत्या हो जाएगी, लेकिन भगवान की कृपा से मैं जिंदा हूँ। स्पेन की पर्यटक से सामूहिक दुष्कर्म करने के मामले में गिरफ्तार तीनों आरोपी को दुमका जिले की एक अदालत में समक्ष रविवार को पेश किया गया, जहाँ से उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। पुलिस ने बताया कि स्पेन की महिला से कथित दुष्कर्म राज्य की राजधानी रांची से करीब 300 किलोमीटर दूर हंसडीहा थाने क्षेत्र में शुक्रवार को तब हुई जब वे अपने एक रात अपने पति के साथ टेंट में थी। पुलिस ने बताया कि पीड़िता का बयान Indian code of criminal procedure CrPC की धारा एक के तहत दर्ज किया गया है।
आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।